ढाई रुपए का टारगेट है गोल्डमैन सैक्स का वोडाफोन पे।
हम्म।
क्या हो गया?
मुझे लग रहा है ना आजकल थोड़ा ब्रोकरेजेस भी लाइमलाइट में आना चाहती हैं। जैसे वो येस बैंक पे दस पैसे का प्राइस टारगेट का चेंज हुआ था। अब देखिए ढाई रुपए का प्राइस टारगेट दिया है। अब ढाई रुपए का प्राइस टारगेट देने से अच्छा कवरेज ही बंद कर दो। लेकिन खैर एनीवे ढाई रुपए का प्राइस टारगेट है और इसमें भी एक कहानी सुनी छुपी है वैसे आशीष।
अच्छा।
मैं इसलिए उसको पॉइंट आउट कर रहा हूँ क्योंकि उनका ये मानना है और रिपोर्ट वैसे अच्छी है, रिपोर्ट में कोई गलती नहीं है। उनका ये मानना है कि भले ही जितनी मर्जी आप फंड रेजिंग कर लो, आपका मार्केट शेयर लॉस कंटिन्यू करेगा और 300 बेसिस पॉइंट और मार्केट शेयर कम होगा इनका अगले दो तीन साल में, तीन परसेंट का मार्केट शेयर और कम होगा यहाँ पर अगले तीन से चार साल में। भले ही आपने सरकार को एजीएम स्पेक्ट्रम इनकी पेमेंट शुरू करी है, इनका ये मानना है कि कैश फ्लो पॉजिटिव ये कंपनी नहीं हो पाएगी। कैश फ्लो पॉजिटिव होने के लिए 200 से 270 रुपए आरपू होना जरूरी है, इतना आरपू ये कंपनी नहीं कमा पाएगी और आगे जाते हुए ये कंपनी नेगेटिव कैश फ्लो करेगी। गुरुकुल में याद है ना, हमने पढ़ा था कि नेगेटिव कैश फ्लो वाली कंपनियों से दूर रहें। मैंने एक व्यू लिया था VODAFONE IDEA पर कि एफपीओ में लें ग्यारह रुपए पर और एफपीओ में आपको अच्छी अलॉटमेंट मिलेगी और उसके बाद उसमें प्रॉफिट बुक करके भारती में आ जाए। एक मेरा वो व्यू था, मैं अभी भी इस पर इंटैक्ट हूँ। बहुत लोग अभी भी इसको चेज कर रहे हैं समहाउ और इसमें बहुत लोग फंसे हुए हैं VODAFONE IDEA में। और अगर किसी दिन अगर ये ग्यारह के नीचे आ गया ना तो इतनी सेलिंग होगी इसमें, मतलब दुनिया याद रखेगी। बट एनीवे वो बात की बात है। अभी के लिए व्यू मेरा ये है, इन्होंने भारती पे भी पॉजिटिव लिखा है। अगर आपको टेलीकॉम में पैसा बनाना है, बड़ा पैसा बनाना है ना, भारती और इंडस टावर, उन पर फोकस करिए। VODAFONE IDEA वगैरह देखिए ये सब अपने पोर्टफोलियो का एक परसेंट रख के थोड़ा बहुत आपको पंट लेना है वो अलग बात है, वो भी जब अच्छा मौका मिला था एफपीओ में, ओपन मार्केट से लेने का कोई मतलब नहीं था। तो इसके लिए मैं सोचा कि थोड़ा उस, उस स्टॉक की बात करें।
ना बिल्कुल ऐसे वैसे इस पे जेपी मॉर्गन के, इस पे सीएलएसए के भी ऐसे प्राइस टारगेट्स आए थे फंड रेजिंग से पहले वाले, और अब देखिए फंड रेजिंग वेजिंग के बाद भी गोल्डमैन सैक्स कह रहा है ये स्टॉक यहाँ से शायद तगड़ा टूटे। और ये बात सही है, ग्यारह के नीचे स्लिप हुआ तो जो उनने पैसा झोंका था बड़े बड़े प्लेयर्स ने, उनकी तरफ से भी मैसिव सेलिंग की तैयारी हो सकती है। थोड़ा सा कॉशियस है स्टॉक को लेकर।